ग्रामीनों का अरोग बिनाकार्य फर्जी भुपतान सिध्धार्थ नगर जनपद में विकास खंड बर्दपुर के ग्राम पंचायद बगही की तोला हर्पावली में RCC खड़ंजा निर्मान कार्य में बड़े पैमाने पर अन्यमित्ता बरती गई है वित्तिय वर्ष 2022-2023 में मार्च माह में बिनाकार्य भुपतान कराने का मामला प्रकाश में आया है मोरी के खेट से हरिश्चन्र के खेट तक RCC खड़ंजा कार्य होना था कार्य ना होने की जानकारी ग्रामीनों को लगी तो खोजबीन में लग गए पता चला की भुपतान तीन मार्च को ही हो गया है ये बात जिम्मेदारों को जब पता चली तो आननफानन में लगभर 20 मीटर सीसी निर्मान दिखा दिया वह भी गुनवत्ता विहीन है ग्रामीनों का कहना है जल्द बाजी में नीचे मित्ती के बाद थोड़ा सा रोगा बिच्छा कर उसी पर नाम मात्र सिमेंट बालू से लीव दिया गया ग्राम सभा के एक व्यक्ति ने बताया ये तो मात्र नमुना है इमानदारी से अगर जाच हो जाए तो बगही में बड़ा खिल खुल कर सामने आ सकता है आधे अधूरे गुनवत्ता विहीन निर्मान कारियर से जिम्मेदार क्यों बेखबर है ये भी बड़ा सवाल है खबर जगत के लिए सिधार्त नगर से बजरंगी प्रसाद चौधरी की रिपोर्ट कितना दिन पहले काम हुआ जो थोड़ा सा हुआ है तो नीचे इसकी मिट्टी है फूरा मिट्टी है खाली उपर से यही रोडी दिख रहा है बस रीचे फूरा का मिट्टी है काम हो कितना दिन बता रहे हुआ पंदरा दिन हुआ है और पैसा निकल गया मर्च में पैसा निकल गया मार्च में क्या नाम है मल खाना कहां रहने वाले हैं और पॉलिक क्या परिशान है आप लोगों को सड़क को लेकर अब यह जोड़ा खत्य पक्का सब बना कि रहा और सिसी में मोडिक खेते से वहां धारी चंद तक है अब कुछ चना इस खाली एक बोरा सिर्मिट्र में जलाकर इसे घो गया है अब 15 दिन होई गई घोरे घारे अब बताइए यह कर पैसा मर्चवें निकरी गया है काम नहीं हुआ है काम ना है कुछ अच्छ यह काम हुआ है मोके पर जहां जहां खड़े हैं हम लोग तो यह कैसे हुआ थोड़ा सजो वाए डंका हुआ कि नहीं थोड़ बहुत क्या नाम है हमारा हमारा तो नाम है रस्यावन क्या परिशानी आप सब को सब्सक्राइब परसानी तब बहुत था लकिन परसानी दूर नहीं हुआ है जो हुआ है थोड़ा बहुत हुआ है और अच्छा हो गया होता तो अर्च्छ था है लकिन अब यह है जो हुआ है सहीं नहीं हुआ है हैं आपर द्राइन का एक मामला आया है यहां तीन मारे ब्रोजार देश में यह कर आर्शी सी इंटरलाकिंग का भबतान हुआ है और उसमें यह कि मोढ़ी के खेस्ट के हरीचंद के खेतक तो अंग्रा संग्यां ने आया है जै जान कर चुछ अब अब